Infosys को देख लेते हैं। Infosys 1600 के ऊपर लौटा है बड़ी मुश्किल से, बहुत समय के बाद। कितने समय के बाद ये लौटा है आप देख लीजिए, पिछले साल फरवरी, जनवरी फरवरी में वहाँ पे था, फरवरी में था वहाँ पे, और अब जा करके ये सोलह सौ पे लौटा है। तो इसकी कहानी कैसी रहेगी आगे?
इसकी कहानी मेजरली यही है कि Infosys में renewed interest, buying interest better है। मुझसे पूछेंगे तो टीसीएस से बेटर है, लेकिन ये है कंसोलिडेशन में। अभी भी जो इसका रेंज है ये आपको 1700 के ऊपर जाने नहीं देगा। शायद 1700 के ऊपर पचास रुपये ऊपर नीचे, because जितना भी पचास नहीं कह सकता, हाँ पचास रुपये ऊपर नीचे, because gap भी वहीं फिल हो जाता है। और जो पोस्ट रिजल्ट ब्रोकरेज के रिव्यूज़ भी जो आए हैं, जो टारगेट्स भी हुए हैं, वो मोस्टली 1750 विद सम डिविएशंस आ रहे हैं। तो अभी उससे ज़्यादा मुझे लगता नहीं है कि इसमें स्टीम बन पाएगा।
जी।
ये लॉन्गर टर्म का कैंडिडेट है।
जी।
लॉन्गर टर्म अगर आप इसको तीन साल चार साल के हिसाब से अगर पूछेंगे तो ये स्ट्रक्चर इटसेल्फ कहता है कि चार साल के हिसाब से ये स्टॉक डबल होने तक का एबिलिटी रखता है। तो इसमें मैंने कोई बड़ा स्टेटमेंट तो दिया नहीं है। अगर मार्केट चलना है तो आईटीआई इंडेक्स चला तो ये भी चलेगा, लेकिन मैं प्योर स्ट्रक्चर पे जा रहा हूँ।
जी।
ये स्ट्रक्चर बहुत ही सपोर्टिव होता है और बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग होता है। और अगर किसी को भी स्ट्रक्चर पे डाउट है, मेरे स्टेटमेंट पे डाउट है, तो नैस्डैक का स्ट्रक्चर रीड कर लीजिए और वो आपको बता देगा कि मैं ये चीज़ें क्यों कह रहा हूँ, और वो ऑलमोस्ट आपको देखता हुआ मिल जाएगा।
जी, और जो गैप आप जिक्र कर रहे हैं, गैप भरने की बात, तो वो गैप शायद आप अप्रैल 2022 वाले गैप की बात कर रहे हैं, जब रिजल्ट के दिन ये गैप डाउन हुआ था।
हाँ जी, बिल्कुल।
जी, तो ये गैप जो है, ये गैप शुरू हुआ था 1730 के आसपास और इस गैप का निचला छोर जो है वो 1650 के आसपास है। तो अब उस गैप को ये भरने के प्रोसेस में शायद जा सकता है।
जाना है इसको, लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर है ना, इसमें आप बहुत मोमेंटम यहाँ पे उम्मीद नहीं कर सकते हैं।
जी।
मोमेंटम के लिए एक दो क्वार्टर और लगना चाहिए, ऐसा मेरा अंदाजा है, बिकॉज मार्केट भी ऐसे लेवल पे है कि कभी भी करेक्टिव फेज में जा सकता है और आईटी इंडेक्स के ऐसे वैल्यूएशन कॉम्पेलिंग तो नहीं है कि कोई भी माउथ वाटरिंग है और जाके मैं अपना कोई भी हार्ड एंड मनी दाव पे लगा दूं।
जी, और यहाँ भी क्या 1550 पे नज़र रखें, पिछला जो आपका पिछले दिन का लो है?
नहीं, इसका जो आपको नज़र रखना है ना, वो 1475 पे रखना है। उसके नीचे अगर बंद हुआ देन ये सेल ऑन राइज स्ट्रक्चर में जाएगा, नहीं हुआ तो फिर यहीं कंसोलिडेट करता रह जाएगा। फंडामेंटली आप मुझे पूछेंगे तो क्लोजर टू 1400 ये सेफर बेट बनता है, क्योंकि यहाँ पे बॉटम भी इसका 1350 के आसपास का अच्छा बॉटम है। उसके पहले थोड़ा सा बहुत क्लैरिटी नहीं रहेगी, लेकिन 1475 के नीचे ये सेल ऑन राइज स्ट्रक्चर में जाएगा, अदरवाइज इसमें भी उस कोई वीकनेस नहीं आएगी।
ओके।